बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ क्या हुआ था, बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ क्या हो रहा है और बांग्लादेश के अंदर हिंदुओं के साथ क्या होने वाला है। डेढ़ सौ से ज्यादा कंट्रीज के अंदर ISKCON के डिवोटीज आखिरकार बांग्लादेश के सभी माइनॉरिटीज के लिए, उनके हक के लिए कौन सा आवाज उठाएगी और कौन सा कदम उठाएगी। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, आज हिंदुस्तान के अंदर हिंदुओं की आवाज बांग्लादेशी हिंदुओं के लिए कहीं कम तो नहीं पड़ गई, क्योंकि नजर कोई नहीं आ रहा। इन सारी बातों का आज हम इस वीडियो के अंदर जिक्र करेंगे। नमस्कार साथियों, जय सनातन। स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel Ashutosh Jha thoughts के अंदर। अगर आप लोग जाति पाति भूल चुके हो और सिर्फ सनातन से जुड़ना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आज हम बात करने वाले हैं बांग्लादेश के अंदर हो रहे हिंदुओं के नरसंहार के विषय में। आप लोग को पहले मैं एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूं कि आखिरकार बांग्लादेश में हुआ क्या। बांग्लादेश में चल रहा था दुर्गा पूजा और नवरात्रि के दुर्गा पूजा के अंदर पंडाल के अंदर हनुमान जी के पैरों के नीचे एक आसमानी किताब को, मजहबी लोगों के किताब को रख दिया गया। बाकायदे तौर पर फेसबुक के ऊपर लाइव किया गया और लाइव करके बताएगा कि देखो हमारे भगवान, मतलब हमारे आसमानी किताब को तुम्हारे भगवान के पैरों के नीचे रख दिया, यह है हमारी औकात। उसके बाद जो आग लगी, उसके बाद जो दुर्गा पंडाल टूटने स्टार्ट हुए, सीधे तरीके से मंदिर पर हमला कर दिया गया। पुलिस अपने हाथ पर हाथ रख के आंखों के सामने हिंदुओं का नरसंहार देखती रही, कोई एक्शन नहीं लिया, कोई सिक्योरिटी नहीं दी गई। उसके बावजूद भी सिक्योरिटी की मांग करने के लिए वहां के ट्विटर हैंडल ने आवाज उठाई तो भैया ट्विटर हैंडल को ही गायब कर दिया। ट्विटर हैंडल के द्वारा दो दो ट्विटर हैंडल्स को एक ही साथ सस्पेंड कर दिया गया। क्यों? तो क्यों आवाज उठा रहे थे वहां के हिंदुओं के लिए। अब यह सारी घटना होने के बाद हत्याएं, ये तो आम बात है। अगर हिंदुओं के ऊपर अत्याचार हो रहा है और वहां पर हत्याएं के मामला सामने ना आए और हमारी चुप्पी ना आए तो भैया काहे का हिंदू नरसंहार और काहे का हिंदुओं पर अत्याचार। तो भैया यही बात हो गई बांग्लादेश के अंदर। बांग्लादेश के अंदर जिस तरह से मां दुर्गा की सारी प्रतिमाएं को तोड़ी जा रही थी, मंदिरों को ध्वस्त किया जा रहा था, इसके प्रति में हम लोगों ने आवाज उठाई, लेकिन यह आवाज एक या दो दिन के लिए सीमित रही। अब आवाज को बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि सनातन के सनातनी योद्धाओं को, सनातन के सनातनी सेवकों को, ISKCON के टेंपल के सेवकों को, डिवोटीज को वहां पे मारा गया, उनकी हत्या कर दी गई। यह कहा गया कि भैया दो साल पहले, तीन साल पहले हमने उसी ISKCON टेंपल के अंदर इन्हें दूध को, मतलब सांप को दूध पिलाया था, और सांप भैया तो शिवलिंग के ऊपर है तो पूजा जाएगा, लेकिन रास्तों के ऊपर है, काटने के लिए आएगा तो उसे मारा जाएगा। यह बात हम लोग नहीं सुनते हैं, क्योंकि हमें पता है कि अहिंसा परमो धर्म, लेकिन इसके आगे भी तो एक श्लोक है, हिंसा धर्म हिंसा तदैव च। ये हमें नहीं सीखना है और ये नहीं सीखना है, इसके लिए हम लोग शास्त्र तो पूछ लेते हैं लेकिन शस्त्र पूरी तरह से भूल जाते हैं। ISKCON के डिवोटीज को मार दिया गया। इसके बाद ISKCON के जो वाइस प्रेसिडेंट है उनका नाम है राधा रमन दास जी, इन्होंने खास तौर पे कहा है कि यूएन से उन्होंने रिक्वेस्ट की है, वहां पे प्रार्थना ही की गई है कि बांग्लादेश के हिंदुओं की रक्षा आपको करना होगा, ह्यूमन राइट्स को बचाना होगा, नहीं तो फिर 23 अक्टूबर के दिन डेढ़ सौ से ज्यादा कंट्रीज के अंदर ISKCON के डिवोटी रास्तों के ऊपर उतरेंगे। साथियों, बांग्लादेश के हिंदुओं के साथ क्या हुआ था यह मैंने आपको बता दिया, बांग्लादेश के हिंदुओं के साथ क्या हो रहा है यह भी मैं आपको बता दिया हूं, बांग्लादेश के हिंदुओं के साथ क्या होने वाला है यह अब बताता हूं। आप लोग को इससे पहले भी मैंने अपने वीडियोस के अंदर बताया कि सीए और एनआरसी क्यों जरूरी था, सीए और एनआरसी को लेकर किस तरह से हमारे देश के अंदर विधवा विलाप किया गया और क्या होने वाला है बांग्लादेश के अंदर, पाकिस्तान के अंदर हिंदुओं के साथ क्या होता आ रहा है, यह आप लोग बखूबी जानते हैं। जो आबादी यहां थी वो आज बांग्लादेश के अंदर यहां पहुंच गई है, पाकिस्तान के अंदर जो आबादी यहां पर थी वो आज यहां पर पहुंच गई है। मतलब माइनॉरिटीज वहां पर दिन ब दिन कम होती जा रही है, लेकिन हिंदुस्तान के अंदर ठीक इसका उल्टा होता है, हिंदुस्तान के अंदर ठीक इसके ऑपोजिट होते हैं, फिर भी ये लोग माइनॉरिटीज है, इनके लिए ही सारी चीज है। और यहां पर बोलना तो नहीं चाहिए, लेकिन हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री भी यही कहते थे कि इस देश के सारे रिसोर्सेस पर, सारी चीजों पर सबसे पहला अधिकार इनका है। अब इनका नाम भी मैं अपने मुंह पर नहीं लेना चाहता हूं, क्योंकि नाम लेने से मेरा मुंह स्वयं खराब हो जाता है। हिंदुस्तान के अंदर बांग्लादेश के प्रति हमारी आवाज को बदल दिया गया, हमारी आवाज को दबा दिया गया है, या फिर हमारे मुंह से आवाज नहीं निकली है। लेकिन न्यूयॉर्क अपनी आवाज को नहीं दबाएगा, ना ही न्यूयॉर्क के रास्तों के ऊपर हिंदू अपनी आवाज को खत्म करेगा। वहां पर जो हिंदू है वो गोरे हैं, यानी कि अंग्रेज है, लेकिन वो हिंदू है, वो सनातनी है। इसलिए उनका फर्ज बनता है, उनका कर्तव्य बनता है कि अपने सनातनी भाइयों के लिए, अपने सनातनी बहनों के लिए वो आवाज उठाए। रास्तों के ऊपर खड़े हैं, रास्तों के ऊपर खड़े होकर जिस तरह से उन्होंने भगवान श्री कृष्ण की आराधना की है, वहां पर प्रोटेस्ट किया है, यह बताता है कि सनातनियों तुम अकेले नहीं हो, तुम हिंदुस्तान के अंदर अकेले नहीं जो हिंदुओं के हित की बात कर रहे हो, अन्य भी आप लोग के साथ बहुत लोग हैं। बस ये करना है आप लोग को कि ज्यादा से ज्यादा हिंदुओं की आवाज को बुलंद करना है। अरे वो बम फोड़कर भी मासूम कहला जाते हैं, तुम पटाखे फोड़कर बदनाम हो जाते हो, वो हत्याएं करके भी शांतप्रिय कहला जाते हैं, तुम आवाज उठाकर भी बदनाम हो जाते हो। तो हमें आवाज उठाकर बदनामी होना है तो भैया उठाओ आवाज, जो होगा देख लिया जाएगा। अपने हक की बात करना, इसे आतंकवाद नहीं कहा जाता। अपने हक, अपने अधिकार की बात करने के लिए किसी भी की परमिशन की आवश्यकता नहीं होती है। सरकार तभी काम करेगा जब तुम अपनी आवाज को आगे ले जाओगे।
Hare Rama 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 Hare Hare HareKrishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Twitter के ऊपर ही जाके हमें ट्रेंड तो करना है, सेव Bangladesh Hindu, बस इतना तो हमें लिखना है। क्या हम इतना भी नहीं लिख सकते? जो इसके लिए आवाज उठा रहा था उनकी आवाजों को तो दबा दिया गया, उनके चैनल सस्पेंड कर दिए गए। साथ ही साथ और एक आपको बात बता देता हूं कि हैदराबाद के अंदर अभी अंशुल भैया ने एक चीज ट्वीट की है कि वहां के कुछ यूथ ने बांग्लादेशी यूथ करके वहां पे बोर्ड लगाए जाते हैं, वहां पे सेलिब्रेशन किया जाता है और आम बताया तौर पर आप लोगों को बता दूं कि रोहिंग्या मुसलमान हिंदुस्तान के अंदर है, जो कि हिंदुस्तान के मुसलमान नहीं है, उनके प्रति संवेदनाएं हैं, उनके प्रति भावनाएं हैं। लेकिन बांग्लादेश के अंदर हिंदुओं पर हो रहे अत्याचार पर ना ही हमारा बॉलीवुड तख्ती लेकर खड़ा है, ना ही हमारे समाज से भी, और ना ही हमारा फैक्ट चेकर की बातें करने वाले कुछ लोग सामने आ रहे हैं, और ना ही हमारे जो देश के रूलिंग पार्टी है इसके ऊपर सख्त आदेश देकर सख्त कानून तौर पर यूएन पे आवाज उठा रहे हैं। तो इसके लिए आपको ही आगे आना पड़ेगा और ISKCON का साथ देना पड़ेगा। भले ही ISKCON के विषय में आप लोग के क्या भी दुमत होंगे मुझे नहीं पता, आपके विचार क्या होंगे ISKCON के प्रति मुझे नहीं पता, लेकिन मैं इतना जानता हूं कि जब ISKCON के द्वारा श्रीमद् भगवद गीता का प्रचार संपूर्ण विश्व में किया जा रहा है, आज ISKCON के द्वारा ही भगवत गीता ये सभी लोगों तक पहुंचा है और बहुत से लोग जो कि अन्य रिलीजन के थे, अन्य मजहब के भी होंगे, वो सनातन में आए हुए हैं। तो इनका योगदान है सनातन धर्म को बढ़ाने के लिए। मैं नहीं जानता कि नफरत आपके बीच में कितनी होगी, आपके बीच में दुआएं कितनी होंगी, दुमत कितना होगा, लेकिन जब जब बात एकता की आती है तब सनातनी हो एक हो जाओ, क्योंकि अब एक नहीं होंगे तो भैया आने वाले समय में हमें कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। ज्यादा वीडियो लंबा नहीं खींच रहा हूं, इतना ही बताऊंगा, सेव Bangladeshi Hindu का ट्रेंड चलाइए और ज्यादा से ज्यादा ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर के दिन, यानी कि आज से तीन दिन बाद, तीसरे दिन ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर के दिन हमें साथ देना है बांग्लादेशी हिंदुओं का। अगले वीडियो के अंदर मिलता हूं, तब तक के लिए सनातनी हो, जय सनातन।